सुल्तान और टाइगर जिंदा है जैसी ब्लॉकबस्टर फिल्मों के निर्माता अली अब्बास जफर छह साल के अंतराल के बाद अक्षय कुमार, टाइगर श्रॉफ, पृथ्वीराज सुकुमारन, सोनाक्षी सिन्हा, मानुषी छिल्लर और अलाया अभिनीत Bade Miyan Chote मियां के साथ बड़े पर्दे पर वापस आ रहे हैं। एफ पिछले कुछ दिनों से इंडस्ट्री में फिल्म की रिलीज डेट को लेकर असमंजस की स्थिति बनी हुई है, क्योंकि यह फिल्म ईद के मौके पर रिलीज हो रही है, जिसे 10 अप्रैल को पर्दे पर रिलीज करने की घोषणा की गई थी। लेकिन ईद की तारीख 11 तारीख होने के कारण फिल्म ने भी आगे बढ़ने का फैसला किया। लेकिन फिर यह एक और उलझन में फंस गई, क्योंकि फिल्म की एडवांस बुकिंग पहले ही शुरू हो चुकी थी और 10 तारीख की टिकटें भी बिक चुकी थीं, इसलिए चर्चा होने लगी कि 10 तारीख को फिल्म का पेड प्रीमियर होगा। लेकिन सोमवार को आखिरकार यह निर्णय लिया गया कि 10 तारीख के लिए टिकट खरीदने वाले सभी लोगों को पैसे वापस कर दिए जाएंगे और फिल्म का प्रदर्शन 11 तारीख से ही शुरू किया जाएगा। यह फिल्म अजय देवगन की मैदान से क्लैश हो रही है और दोनों फिल्मों के बीच Bade Miyan Chote मियां रेस में आगे हैं। सैकनिल्क के अनुसार फिल्म के लिए लगभग 4000 शो की एडवांस बुकिंग शुरू हो चुकी है और इसने लगभग 16,000 टिकट बेचे हैं, जिससे कुल उनतालीस दशमलव एक दो लाख रुपए की कमाई हुई है। फिल्म में पृथ्वीराज की मौजूदगी की बदौलत यह फिल्म न केवल हिंदी में बल्कि तमिल, तेलुगु और मलयालम भाषाओं और आईमैक्स फॉर्मेट में भी रिलीज हो रही है। फिल्म से जुड़े सभी लोगों के लिए बहुत सी चीजें दांव पर हैं, क्योंकि अक्षय और टाइगर दोनों को लंबे समय से सफलता नहीं मिली है और अली की आखिरी बड़ी हिट छह साल पहले थी। दोस्तों, आप हमारे चैनल की पहली बार वीडियो देख रहे हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को पूरा देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद। मिलते हैं आप लोगों से और एक नया वीडियो के साथ।